हेलो दोस्तों, welcome to study universe. Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 18 मार्च 2019 और यह हमारी 103वीं क्लास है। 12 इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, हाल ही में दुनिया के तीसरे सबसे बड़े दानी कौन बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है अजीम प्रेमजी। हाल ही में दुनिया के तीसरे सबसे बड़े दानी बने हैं अजीम प्रेमजी। इन्होंने 21 अरब डॉलर का दान वहां किया जहां इन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री लगाई थी। इन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री महाराष्ट्र के जलगांव में लगाई थी और वहीं पर अजीम प्रेमजी ने 21 अरब डॉलर का दान दिया है। आपको बता दें ये दुनिया के तीसरे सबसे बड़े दानी बने हैं। तो सबसे पहले दानी हैं वॉरेन बफेट और दूसरे नंबर पर हैं बिल गेट्स। तो आपको इन तीनों के बारे में इतना याद रखना है, ये दुनिया के सबसे बड़े दानी हैं। चित्र में आप देख पा रहे होंगे ये है अजीम प्रेमजी और ये विप्रो हेड हैं, जो विप्रो कंपनी है उसके हेड हैं और हाल ही में ये 21 अरब डॉलर का दान करके दुनिया के तीसरे सबसे बड़े आदमी बने हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड, हाल ही में किस खिलाड़ी ने एशियन यूथ एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है विश्वेंद्र सिंह। हाल ही में विश्वेंद्र सिंह ने एशियन यूथ एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। विश्वेंद्र ने 10,000 मीटर रेस वॉक में गोल्ड मेडल जिताया है। आपको बता दें थाबिता महेश्वरन ने भी लॉन्ग जंप 5.86 की लॉन्ग जंप में गोल्ड मेडल भारत को जिताया है। आपको बता दें एशियन यूथ एथलेटिक्स चैंपियनशिप हाल ही में हांगकांग में आयोजित की जा रही है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाल ही में किस डांसर को पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है? जिसका सही ऑप्शन है प्रभु देवा। हाल ही में भारत के प्रभु देवा जो एक महान डांसर हैं, उन्हें पद्मश्री पुरस्कार से नवाजा गया है। इनके अलावा शंकर महेश्वरन जो गीतकार और संगीतकार हैं, उन्हें भी पद्मश्री दिया गया है। अजय ठाकुर जो भारतीय कबड्डी टीम के कप्तान हैं, बजरंग पूनिया जो पहलवान हैं, इन सभी को राष्ट्रपति जी द्वारा हाल ही में पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। चित्र में आप देख पा रहे होंगे ये है पद्मश्री पुरस्कार विजेता प्रभु देवा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, हाल ही में विशेष ओलंपिक में किसने जूडो में स्वर्ण पदक जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है सोनू कुमार और कृष्णा वेणी। हाल ही में इन दोनों ने विशेष ओलंपिक में जूडो में स्वर्ण मेडल जीता है। आपको बता दें विशेष ओलंपिक UAE की राजधानी अबू धाबी में आयोजित किया जा रहा है।
क्वेश्चन नंबर 5, हाल ही में देश का सर्वश्रेष्ठ ब्रांड कौन सा बना है? तो इसका सही ऑप्शन है टाटा। हाल ही में टाटा देश का सबसे सर्वश्रेष्ठ ब्रांड बना है। दुनिया की कंसल्टेंसी फर्म इंटरब्रांड ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें बेस्ट ब्रांड लिस्ट में टाटा को सबसे ऊपर जगह दी है। आपको बता दें टाटा की ब्रांड वैल्यू 78,722 करोड़ रुपए है। आपको बता दें ये टाटा पहले स्थान पर है, दूसरे स्थान पर है रिलायंस इंडस्ट्रीज और थर्ड पर है भारती एयरटेल। भारत में इन तीनों ब्रांडों को 1, 2, 3 टाटा, रिलायंस और भारती एयरटेल को सर्वश्रेष्ठ ब्रांड का अवार्ड दिया गया है। अब बात आई है टाटा की, तो आपको बता दें टाटा की स्थापना 1868 यानी 1868 में जमशेद जी टाटा ने की थी और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। तो इतना आपको टाटा के बारे में याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 6, हाल ही में किस गैलथुआ राष्ट्रीय उद्यान कहां स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है अंडमान निकोबार। गैलथुआ राष्ट्रीय उद्यान अंडमान निकोबार में स्थित है। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है अंडमान निकोबार द्वीप में गैलेथुआ राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। अब बात आई है अंडमान निकोबार द्वीप की, तो आपको मैप में अंडमान निकोबार द्वीप के बारे में बता दें, ये जगह है अंडमान निकोबार द्वीप है। इसकी स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर है देवेंद्र कुमार जोशी और अंडमान निकोबार की राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। अब बात आई है अंडमान निकोबार की, तो कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट और आपको बता दें। हाल ही में अंडमान निकोबार द्वीप पर कुछ द्वीपों के नाम बदले गए हैं, जिनमें से रॉस आइलैंड का नाम बदलकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस किया गया है, नील आइलैंड का नाम बदलकर शहीद आइलैंड किया गया है और हैवलॉक आइलैंड का नाम बदलकर स्वराज द्वीप किया गया है। तो इतना आपको अंडमान निकोबार के बारे में याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 7, हाल ही में MADHYAPRADESH के किस जलाशय को मंजूरी प्रदान हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है सात नारी जलाशय। हाल ही में MADHYAPRADESH के सात नारी जलाशय को मंजूरी प्रदान हुई है। खास बात यह है, यह जलाशय बालाघाट में बनाया जाना था और 1984 में यानी 1984 में इसको मंजूरी प्रदान हुई थी, लेकिन वन विभाग के कारण यह मामला अटका था। लेकिन अब हाल ही में इस जलाशय यानी सातनारी जलाशय को बनाने को मंजूरी प्रदान की गई है। एक इंपोर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है, यह 1984 में इसे मंजूरी प्रदान की गई थी। ये जलाशय बालाघाट में है, तो आपको बालाघाट के कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें। बालाघाट को शिकारियों का स्वर्ग कहा जाता है।
बालाघाट जबलपुर संभाग का एक जिला है। देश का 80% यानी 80% जो मैंगनीज है वह बालाघाट से ही प्राप्त होता है। कान्हा नेशनल पार्क और लौंजी का किला ये सभी बालाघाट जिले में स्थित हैं। अब बात आई है MadhyaPRADESH में यह जलाशय बनाया गया है, तो आपको MadhyaPRADESH के बारे में बता दें, ये जगह है MadhyaPRADESH को दर्शाती है। MadhyaPRADESH की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। MadhyaPRADESH के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और MadhyaPRADESH की राजधानी है भोपाल। और हाल ही में सातनारी जलाशय को MadhyaPRADESH में मंजूरी प्रदान हुई है और सातनारी जलाशय बालाघाट में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 8, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार किस राष्ट्रीय उद्यानों में बाघों की प्रजनन दर सर्वाधिक है? जिसका सही ऑप्शन है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। बांधवगढ़ नेशनल पार्क में जो बाघों की प्रजनन दर है वह सर्वाधिक है पूरे दुनिया में। हाल ही में ये रिपोर्ट आई है कि दुनिया में सबसे अधिक बाघों की प्रजनन दर वो है वह बांधवगढ़ नेशनल पार्क में है। आपको बता दें बाघ प्रजनन दर में यह दुनिया में सर्वश्रेष्ठ है। तो आपको बांधवगढ़ नेशनल पार्क के बारे में बता दें, इसकी स्थापना 1968 में की गई थी। यह उमरिया जिले में स्थित है। 437 वर्ग किलोमीटर में यह बांधवगढ़ नेशनल पार्क फैला है। तो इतना आपको बांधवगढ़ नेशनल पार्क के बारे में याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 9, हाल ही में MadhyaPRADESH की किन स्टेशनों को इको स्मार्ट स्टेशन से जोड़ा जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है जबलपुर और भोपाल। इन दोनों स्टेशनों को इको स्मार्ट स्टेशन में जोड़ा जाएगा। आपको बता दें हाल ही में एनजीटी यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने निर्देश दिए हैं रेलवे डिपार्टमेंट को कि इन स्टेशनों को यानी पूरे भारत में कुछ ऐसे स्टेशनों के नाम जोड़े गए हैं जिन्हें इको स्मार्ट स्टेशन बनाया जाएगा। अब ये इको स्मार्ट स्टेशन क्या है आपको इसके बारे में बता दें। इको स्मार्ट स्टेशन के जरिए साफ सफाई, पानी व्यवस्था, water audit, energy audit, eco friendly bag, polythene आदि का यूज किया जाएगा और स्टेशनों पर काफी ज्यादा साफ सफाई होगी। तो ऐसा हाल ही में एनजीटी यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने सभी स्टेशन को यह निर्देश दिए हैं। क्वेश्चन नंबर 10, हाल ही में MadhyaPRADESH का सबसे बड़ा करीला जो मेला है वह कहां लगाया जाता है? जिसका सही ऑप्शन है अशोकनगर। हाल ही में करीला मेला जो है वह अशोकनगर में रंग पंचमी पर लगाया जाएगा।
अब बात आई है अशोकनगर की, तो आपको अशोकनगर के कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें। अशोकनगर ग्वालियर संभाग का एक जिला है। तो मेन ऐतिहासिक स्थल अशोकनगर में ही स्थित है। अशोकनगर चंदेरी की साड़ियों के लिए बहुत प्रसिद्ध है। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, मुगावली में MadhyaPradesh की पहली खुली जेल है और मुगावली अशोकनगर की एक तहसील है। तो इतना आपको अशोकनगर के बारे में याद रखना है। और हाल ही में MadhyaPradesh का सबसे बड़ा मेला करीला मेला अशोकनगर में रंगपंचमी पर लगाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 11, हाल ही में मनोहर पारिकर जी का निधन हुआ, ये किस राज्य के मुख्यमंत्री थे? जिसका सही ऑप्शन है गोवा। ये गोवा राज्य के मुख्यमंत्री थे। आपको बता दें मनोहर पारिकर 4 बार से गोवा के मुख्यमंत्री हैं और हमारे देश के रक्षा मंत्री भी रहे हैं। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, मोहन पारिकर ऐसे पहले सीएम थे जिन्होंने आईआईटी शिक्षा प्राप्त की थी। तो इतना आपको मनोहर पारिकर के बारे में याद रखना है। अब बात आई है गोवा की, तो आपको मैप में गोवा के बारे में बता दें, ये जगह है गोवा को दर्शाती है। गोवा की स्थापना 30 मई 1987 यानी 30 मई 1987 में गोवा की स्थापना की गई थी। गवर्नर है मृदुल सिन्हा। गोवा के मुख्यमंत्री मोहन पारिकर हैं जिनका हाल ही में निधन हुआ है और गोवा की राजधानी है पणजी। तो इतना आपको गोवा के बारे में याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 12, हाल ही में विदेश मंत्री सुषमा स्वराज किस देश की यात्रा पर जाएंगी? तो इसका सही ऑप्शन है मालदीव। हाल ही में भारतीय विदेश मंत्री सुषमा स्वराज मालदीव की विदेश यात्रा पर जाएंगी। अब बात आई है मालदीव की, तो आपको मैप में मालदीव के बारे में बता दें, ये जगह है मालदीव को दर्शाती है। मालदीव एक द्वीपों का देश है। मालदीव की राजधानी है माले। मालदीव के राष्ट्रपति हैं इब्राहिम मोहम्मद सोलह और मालदीव की करेंसी है मालदीवियन रुपया। तो इतना आपको मालदीव के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का DAILYCURRENTAFFAIRS। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर MadhyaPradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, have a nice day.